A and B alone complete a work in 36 days and 24 days respectively. पहले यहाँ तक का काम कर लेते हैं। तो ए कितने दिन में कर रहा है? 36 डेज में। बी कितने दिन में कर रहा है? 24 डेज में। अब यहाँ से ये दोनों का एलसीएम ले लेंगे, वो टोटल वर्क के बराबर होता है, तो टोटल वर्क यहाँ से निकल के कितना आ जाएगा? 72। अब देखिए टोटल वर्क कितना है? 72, और ए कितना दिन काम किया? 36 दिन। तो एक दिन में कितना काम करेगा? 72 में आप 36 से डिवीजन कर दिए तो 2। इसी तरह बी एक दिन में कितना काम करेगा? 3। अब आगे बढ़ते हैं, if they work alternate days starting with A, तो यहाँ बताना है कि कितने दिनों में काम कंप्लीट हो जाएगा। तो देखिए स्टार्ट कौन कर रहा है? ए। अल्टरनेट डेज बोल रहा है, तो पहला दिन ए करेगा, दूसरा दिन बी, फिर तीसरा दिन ए, चौथा दिन बी, इसी तरह ये चलते रहेगा। तो ये ए बी का 2 दिन का एक साइकिल है, 2 दिन का एक साइकिल है। तो यहाँ ए दोनों को ऐड कर देंगे तो 5 काम ये कितने दिन में कर देगा? 2 दिन में कंप्लीट कर लेगा। तो इसी तरह हमारा टोटल कितना काम है? 72 काम है। तो आपको 5 का इसके क्लोजेस्ट मल्टीपल ढूंढना है, तो कितना होता है 72 5 का क्लोजेस्ट मल्टीपल में, तो ये 70 होता है। तो यहाँ आप 14 से अगर मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा? 70 हो जाएगा। इसी तरह आप इधर भी 14 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये 28 डेज आ जाएगा। तो यहाँ देखिए ये 70 काम 28 डेज में हो गया है, मतलब 28 डेज में हो गया है। अब आगे हमको 2 काम और बचा है, टोटल 72 है, यहाँ 70 हो गया तो 2 और बचा। अब 2 ये कौन करेगा? तो देखिए 2 दिन का साइकिल चल रहा था, अब अगला दिन कौन स्टार्ट करेगा? ए करेगा। तो और ए एक दिन में कितना बनाया? 2 यूनिट, तो ये कितना हो जाएगा? 2/2, मतलब यहाँ 1 बच गया, तो टोटल ये कितना हो जाएगा? 29 डेज। यहाँ से इसका आंसर निकल के आ जाएगा 29 डेज। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। The circle is made of wire, कोई सर्कल है वो वायर से बना है। The area of circle is 154 square centimetre. तो देखिए एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है? पाई आर स्क्वायर, और ये कितना दिया हुआ है? 154। तो यहाँ 154 के बराबर कर दिए, तो यहाँ से आपको आर का वैल्यू निकल के आ जाएगा, वो क्या निकल के आएगा? 7, यहाँ से आर का वैल्यू निकल जाएगा। रेडियस, ये सर्कल ऑफ रेडियस आ गया। That wire is use to form a rectangle of length 10 centimetre. अब इस जो ये वायर है इसका यूज रेक्टेंगल बनाने में किया जा रहा है, तो इसके लिए सबसे पहले हमको क्या निकालना पड़ेगा? सर्कल का पेरीमीटर निकालना पड़ेगा। तो पेरीमीटर ऑफ सर्कल क्या होता है? 2 पाई आर।
तो यहाँ से टू इंटू बाईस अपॉन सेवन और आर यहाँ निकालें सेवन, तो ये क्या निकल के आ जाएगा फोर्टी फोर। ये क्या हो गया, सर्कल का पेरीमीटर हो गया। ये सर्कल का क्या होगा, इस पेरीमीटर के इस लेंथ के जो ले, लेंथ के बराबर हम क्या बनाना है, रेक्टेंगल बनाना है। तो एक रेक्टेंगल बनाएंगे जिसका लेंथ दस दिया हुआ है, तो यहाँ हमको इसका एरिया निकालना है। क्या निकालना है, एरिया निकालना है। तो ब्रेड्थ यहाँ पता कर लेंगे तो एरिया निकल जाएगा, तब ब्रेड्थ कैसे पता चल, चलेगा। तो देखिए अब पेरीमीटर ऑफ सर्कल और पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल ये क्या होता है, दोनों बराबर होता है। तो देखिए पेरीमीटर ऑफ सर्कल क्या था, फोर्टी फोर है, और पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, टू एल प्लस बी। तो यहाँ से एल का वैल्यू टेन पुट कीजिएगा और ये दो से बाईस टाइम्स चला जाएगा, तो बी कितना बच के आ जाएगा, बाईस में से दस माइनस कर दिए बारह, तो ये विड्थ कितना निकल के आ गया बारह। अब एरिया पूछा है तो लेंथ इंटू विड्थ कर दीजिए, तो एक सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर इसका एरिया निकल के आ जाएगा। ये हो गया इसका आंसर। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। A cistern has two pipes, one can fill it with water in sixteen hours and other can empty it ten hours. मतलब दो पाइप है, एक पाइप भरने वाला है, एक पाइप पानी निकालने वाला है। तो देखिए ए मान लेते ए पाइप है जो सोलह घंटा में क्या कर रहा है, भर रहा है। भरने के लिए हम प्लस साइन यूज कर देते हैं, और दूसरा पाइप बी मान लेते हैं जो कितना देर में दस घंटा में खाली कर दे रहा है, तो इसको माइनस मान लेते हैं निकालने वाले के। तब यहाँ भी सेम वही काम करना है, एलसीएम लेना और टोटल वर्क के बराबर हो जाएगा। तो ये टोटल वर्क कितना हो जाएगा एट्टी। अब देखिए टोटल वर्क एट्टी है, ए सोलह घंटा में भर रहा है तो एक घंटा में कितना भरेगा पाँच। इसी तरह बी टोटल दस घंटा ले रहा है, एक घंटा में कितना निकालेगा आठ। देखिए ये भरने का है प्लस ये निकालने का है, तो आप इसे अगर घटाइएगा तो कितना बचेगा तीन, माइनस तीन। मीन्स इसका मतलब क्या हो गया कि टंकी भर भरा नहीं रहा है, टंकी से पानी निकल रहा है। अब आगे बढ़ते हैं, in how many hours will be seen, ये पूरा जो सिस्टर्न है empty if both pipe open together, मतलब दोनों मिलके काम करेंगे कब, जब one by fifth of the cistern is already filled with water. अब यहाँ इस चीज़ को आपको समझना अच्छे से। देखिए अगर दोनों मिलके काम करता है, दोनों मिलके यहाँ काम करता है, तो काम होने के बजाय मतलब पानी भरने के बजाय पानी निकल जा रहा है। कि देखिए माइनस इसी चीज़ को इंडिकेट कर रहा है, ये पानी ये निकल जा रहा है। अब इसमें क्या बोला जा रहा है कि वन फिफ्थ ऑफ जो टंकी है वो पहले से भरा हुआ है। अब यहाँ टोटल वर्क मेरा कितना है अस्सी है, और अस्सी का वन फिफ्थ निकालेंगे तो कितना हो जाएगा ये हो जाएगा सोलह। ये सोलह पार्ट ये ऑलरेडी पहले से फिल है, ऑलरेडी पहले से ये टंकी इतना भरा हुआ है। तो आपको यहाँ ये ध्यान दे रहा है कि आप जब काम कर रहे हैं तो पानी भरने के बजाय निकाल रहे हैं। निकालेंगे कब? जब पानी होगा टंकी में। तो मतलब पहले से जो इतना पानी है आपको उसी को निकालना है। टोटल ये वर्क अस्सी से आपको कोई मतलब नहीं है। तो टोटल यहाँ सोलह वर्क है, आपको तीन से डिवीजन दे देना है। तो ये कितने घंटे में निकल जाएगा? Five point three three hours में ये टंकी को ये खाली कर देगा। यहाँ से इसका ये हो गया आंसर। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। The average of 45, 90, 85, 110 is A and the average of 88, 96, 98 and 50 is B. Find the average of A and B का आपको एवरेज बताना है। तो देखिए 45 plus 90 plus 85 plus 110 का एवरेज कितना है? A है। तो यहाँ से A का वैल्यू क्या निकल के आ जाएगा? आप इसे सिंप्लीफाई कीजिए तो कितना? Three hundred forty upon four, eighty eight plus ninety six plus ninety eight plus fifty upon four is equal to B. तो यहाँ से बी का वैल्यू क्या निकल के आ जाएगा? Three three two upon four. यहाँ एवरेज निकालना है ए प्लस बी का, ये हमको निकालना है। तो ए का वैल्यू कितना है? Three hundred thirty, three hundred thirty plus three three two upon, ये चार को कॉमन लेके नीचे कर दिए तो यहाँ आठ हो गया है। और आप इसे और सिंप्लीफाई कीजिए तो eight T two point seven five यहाँ से इसका एवरेज निकल के आ जाएगा। ये हो गया इसका आंसर। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। In singing competition Sunaina gets 45% votes and loss by 200 votes. तो देखिए सुनैना कितना वोट्स पाए? 45%, और फिर भी ये हार गई। और ये कितना वोट से हारी है? 200 वोट्स। तो देखिए ये तो लॉस हो, लॉस मतलब हार गई। अब तो विनर को कितना मिला होगा? 100 में से अगर फिर 45 माइनस कर दें तो विनर को कितना मिला होगा? 55%। और ये कितने वोट से हारी है? तो ये जो 10% का गैप है, ये 10% का गैप है, यही है 200 वोट के बराबर। तो यहाँ बताना है टोटल नंबर वोट। तो टोटल नंबर ऑफ वोट के लिए 100% में निकाल देंगे तो 100% पे कितना हो जाएगा? 2000 वोट। यहाँ से इसका आ गया, ये हो गया आंसर। तो आज का कैसा लगा सेशन दोस्तों, प्लीज़ हमें कमेंट करें। फिर मिलेंगे, धन्यवाद।